अग्यूंग दोस्तों वेलकम बैक तो माइ चानल एंड नियो व्लोग तो शुबह शुबह तयार होके ओफिस के लिए निकल पड़े हैं आज मेरी आवाज में आपको थोड़ी सी दिक्कतारी होगी क्योंकि मेरो कुछ हो चुके है सर्दी के लाल जिसके कारण आवाज थोड़ी सही से नहीं आ पार रही है थो अगले में खराश जैसा है तो अवाज में थोड़ी आज दिक्कत रहने वाली तो मिलते हैं आपको थोड़े दिर में दोस्तों अफिस से जश्ट आ चुके हैं और हमको बशने छोड़ा है और पीछे जा रहे हमारे बुगा जी के लड़के किस्मत कुमार को पता नहीं मार्केट जा और यह रास्ता थोड़ा कठीन है क्योंकि पानी भरा पड़ा हुआ है कि बारिश हुई थी दो दिन पहले तो तो मैं देखता हूं कि रोईकर पर कोई है तो थोड़ा काम था कल के लिए इसलिए जा रहा हूं फिलाल कि दस्तो मैं पहुंच चुका हूं मेरे बुआ जी के कर और यह इधर पर बैठे है मेरे दादा जी इनके एक आंख के मोती बिंद का ओपरेशन हुआ है फिलाल तो चस्मा पहन के बैठे हुए है और इधर पर सामने मेरे बुआ जी के तीनों बच्चे और एक अभी फिलाल कहीं नहीं दिखाई दे रहा है मेरे फूफा जी भी अभी नहीं दिखाई दे रहे कहां पर है मेरे बुआ जी साइद बाजरे की रोटी बना रहे है और मेरे दादी मा उधर पर बैठी है और मैं आपको दिखाता हूं देखिए यह इधर पर चुले पर देशी चुले पर बाजरे की रोटी बन रही है यह इधर पर बैठ है मेरे बुवा जी और यह दादी मां हमारे कि दोस्तों ज़स्ट बुवा जी के कर से निकल चुके हैं और अपने कर के तरफ जा रहा है फोन आया था कि गार्डन में पानी देना है जो सब्जियां वो रखिये उसमें इसलिए जल्दी से जल्दी तो मैं मिलता हूं आपको कर जाके दोस्तों वेजी टेबल्स में पानी पिला के आ चुके हैं कबके उसके बाद मैं गवसाला में गया था दूद का पैसा देने के की हमारे उदर आता है देशीगाए का दूद इसलिए दोसाला में जाना पड़ा दूद का बिल देने जो ज्यादा नहीं था क्योंकि डेली पांसो एमेल ही आता है और अभी खाना बन चुका है तो दिखाता हूं आपको खाना क्या बना है आज कि अज़ दोस्तों खाना तयार हो चुका है बाजरे की रोटी बनी है एक उदर पर है और आज बना है सबस्य में यह देखो क्या हो गया मेरे से भिंडी और विथ दही विथकार्ड जो खाने में अलग ही मजा आता इसमें है ताजी चास इसमें है खटी छास इसमें थोड़ और उसके मम्मी इधर पर मयूर जो कि आज हमारे साथ खाना खाएंगे तो मिलते हैं आपको खाना खाने के बाद में कि दिस्तो खाना हो चुका है अभी और बस बैठे हैं अभी शो जाएंगे तो आज की व्लोग में बस इतना ही मिलेंगे सब्सक्राइब करते हैं कि यहीं कहना चाहता हूं प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कीजिए एक अच्छा सा कॉमेंट कीजिए और कोई क्वेस्टन है तो पुछिए मैं जरूर से जरूर रिप्लाइद दूगा मिलते हैं कल सुबर फिट से एक बार तब तक के लिए बाए बा जया बारत